और उधर हमास और इस्राइल के बीच में जंग लगातार जारी है और उसी से जुड़ा हुआ एक वीडियो जारी किया गया है हमास ने ये वीडियो जारी करते हुए दावा कर दिया है कि उसके लड़ाके इस्राइल की सेना को खान यूनिस में निशाना बना रहे हैं वीडियो में आप देख सकते हैं कि इसरैल के टैंक को घर के अंदर से एक धर्वाजा खोल कर निशाना बनाया जा रहा है वहें इस वीडियो में आगे ये भी दिखाय गया है कि कैसे आतंग की सुरंगों से बाहर निकल रहे हैं कि ये पीले रंग की ब्रैंड न्यू गाड़ी में आये उन्होंने सोचा कि यहां शहर में कोई नहीं है वो पिछले दो घंटे से मुस्लिम कब्रिस्तान को तबाह कर रहा था और ये विडियो बकाइदा हमास की तरफ से जारी किया गया है और एरो करके दिखाया गया है ये व विडियो में आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि कैसे इस्राइल के जो टैंक है उनको घर के अंदर से ये गरवाजा जो है वो खोल कर निशाना बनाया जाता है और उसके बाद हमला करने के बाद एक बार फिर से वो अंदर चले जाते हैं और इससे पहले भी कई बार खबर सामने आते रहे हैं कि वो सुरंग बना कर वही पर छिपते हैं और एक बार फिर से जाहिर होता है कि कैसे जब वो देखते हैं कि इसरेल के टैंक बाहर है वो सुरंग से बाहर आते हैं और उसके बाद हमला करके वापस से सुरंग में घुज जाते हैं हमास ने इस वीडियो में ये arrow लगाया है और arrow लगाकर ये बताया है कि target कैसे किया जा रहा है वहाँ पर और हमला करते हुए विस्फोर्ट का जो गाइदा विडियो था उसको भी यहाँ पर record कर लिया गया है यह आप देखेंगे कि पीले रंग की brand new गाड़ी में आये सोचा नहीं यहाँ शहर में कोई भी नहीं है